Welcome to the channel students. तो आज से हम स्टार्ट करने जा रहे हैं प्रीवियस ईयर प्रॉब्लम्स, जो कि आपके लिए चैप्टर वाइज वीडियोस होंगी, ठीक है। तो आपको इन सभी प्रॉब्लम्स को साथ में सोल्व आउट जरूर करना है, ठीक है। जब आपके सामने स्टेटमेंट आ जाएगी तो आपको, तो आपको अगर उसका आंसर याद है तो आपको उसका आंसर पहले ही बता देना है। तो आपको इस पूरी सीरीज को देखने का मेनली क्या फायदा होने वाला है कि एक तो आपके सभी के सभी कॉन्सेप्ट्स रिवाइज हो जाएंगे और आपको इसमें से ये भी जानकारी मिलने वाली है कि आपको एग्जाम में किस चैप्टर में से कौन सी प्रॉब्लम्स पूछी जाती हैं, और अगर आप लोगों को आंसर्स ऑलरेडी ही आते होंगे तो आपका इसके साथ कॉन्फिडेंस बिल्डअप होगा, ठीक है। तो ये पूरी सीरीज सभी स्टूडेंट्स के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो प्लीज इस सीरीज को आप लोगों ने फॉलो करना है और नीचे कमेंट बॉक्स में हमें जरूर बताना है कि आपको ये हमारी सीरीज कैसी लग रही है और अगर इसके बारे में कोई भी और सुजेशंस हो वो भी आप लोगों को जरूर शेयर करने हैं। तो स्टार्ट करते हैं। हमारा सबसे पहला चैप्टर है सॉलिड स्टेट्स। तो सॉलिड स्टेट्स को पिछले साल के एग्जाम के सिलेबस में से ये चैप्टर रिमूव कर दिया गया था, तो इसलिए हम 2019 के एग्जाम में से प्रॉब्लम्स को सोल्व करने वाले हैं। तो सबसे पहली प्रॉब्लम है that is a out of NaCl and AgCl, that is the silver chloride and the sodium chloride, which one shows the Frenkel defect? कौन सा इनमें से फ्रैंकल डिफेक्ट को शो करता है? अब देखिए कि जो फ्रैंकल डिफेक्ट होता है वो शो होता है कि अगर पॉजिटिव आयन का साइज हो स्मॉल, ठीक है, एंड नेगेटिव आयन का साइज हो लार्ज, ताकि पॉजिटिव आयन इंटरस्टिशियल साइट्स में एंटर हो सके। तो इसका मतलब AgCl में शो होगा Frenkel defect, because Ag positive ions का जो साइज होता है, Ag positive ions are small in size, ठीक है, तो इसलिए वो इंटरस्टिशियल साइट्स में एंटर हो सकते हैं, इसलिए वहां पर फ्रैंकल डिफेक्ट शो जो है वो इसमें हो सकता है। तो NaCl में क्या होगा? NaCl में शो होगा शॉटकी डिफेक्ट, क्योंकि इसमें दोनों आयंस का साइज दोनों का ऑलमोस्ट एक जैसा होता है, both ions are of the similar sizes, ठीक है। ऐसे ही आप और भी बहुत सारी एग्जांपल्स इसमें एक्सप्लेन कर सकते हैं, ठीक है। तो इसी के साथ एक और प्रॉब्लम है। तो अप्रोक्सीमेटली जो अगर हम 2019 का पेपर देखें तो आपको 4 टू 5 मार्क्स का पेपर सॉलिड स्टेट में से मिल रहा है, ठीक है। इस साल के सैंपल पेपर में भी ऐसा ही है कि 5 मार्क्स तक का पेपर आपको मिल जाएगा। इसे अगली प्रॉब्लम है, an element crystallizes in FCC lattice with a cell edge of 300 picometer. The density of the element is this one. Calculate the number of atoms in 108 gram of that element. ठीक है, तो हमें सबसे पहले यहां पर जानकारी दी गई है कि एफसीसी है, एफसीसी में कितने एटम्स होते हैं, तो Z की वैल्यू बन गई 4। अब इसके साथ हमें दिया गया है यहां पर edge length that is the 300 picometer, इसको हमें चेंज करना है इनटू द सेंटीमीटर, ठीक है। So this is equals to 300 into ten raise to power minus ten centimetre, ठीक है, सेंटीमीटर में चेंज किया इसलिए।
और यहाँ पर रो की वैल्यू दी गई है that is the 10.8 gram per centimetre cube that is the density. हमें सोल्व करना है number of atoms in the 108 gram of element. इसके लिए अब हमें क्या करना होगा, आप लोगों को ध्यान से इस चीज को ऑब्जर्व करना है। अब देखिए जितना इस एलिमेंट का एटॉमिक मास होगा दैट इज एम, तो एम ग्राम में कितने एटम्स होते हैं is equals to Avogadro's number, ठीक है, यूनिटरी मेथड लगा रहे हैं। तो इसका मतलब कि 1 ग्राम में कितने होंगे, ए एन नोड बाय एम। हमें सोल्व करने हैं 108 ग्राम में, तो उसमें कितने होंगे, N naught over M into 108। तो मतलब हमें अब सिर्फ एन नोड ओवर एम को सोल्व आउट करना है, उसको हम यहाँ से सोल्व करेंगे। तो रो का फार्मूला यानी कि डेंसिटी ऑफ यूनिट सेल का फार्मूला क्या होता है, Z into M over A cube into N naught, ठीक है। इसकी वैल्यू हमें ये वाली दी हुई है, तो हमें यहाँ से एन ओवर एम नोड को सोल्व करना है। इन दोनों को हम इस तरफ ले जाते हैं, इसको इस तरफ ले आते हैं। So this becomes the Z over A cube by N point eight is equals to N naught over M, ठीक है। जेड की वैल्यू है 4, वो लगा दीजिए, ए क्यूब कर दें, इसका क्यूब करेंगे, ठीक है, एंड इनटू है हमारा दिस वन। तो ये वैल्यू अब हमें सिंप्लीफाई, इस वैल्यू को हम यूज कर सकते हैं यहाँ पर, ठीक है। So therefore our answer becomes, यहाँ पर यूज करते हैं 4, इसकी वैल्यू, यहाँ से दो ये जो जीरोस हैं इसके साथ सोल्व होकर इसका हम क्यूब सोल्व कर लेते हैं। दिस बिकम्स द 27 इंटू यहाँ पर पावर बच जाएगी माइनस एट, उसको होगी multiply with three, so minus twenty four into this one, ऊपर है 108। तो ये दोनों एक दूसरे के साथ होंगे कैंसल, तो यहाँ पर बच गया हमारा 40 बाई 27, ये चला जाएगा ऊपर ten raise to power 24। इन दोनों को आप लोगों ने अब कर देना है डिवाइड, तो ये आपका अप्रोक्सीमेटली आंसर आ जाएगा 1.48 into ten raise to power 24 atoms, ठीक है। तो आपका ये जो आंसर है ये अप टू 1 और 2 डेसिमल प्लेसेस तक एक्यूरेट होना चाहिए। जितनी एक्यूरेसी आप लोग बना सकते हैं उतनी आपको इसमें बनाने की ही कोशिश करनी है, ठीक है। बाकी आप लोगों की स्टेप वाइज यहाँ पर मार्किंग होती है, तो आपके फॉर्मूला बेस्ड आपको जरूर मार्क्स मिलने वाले हैं। अगर आपका आंसर बिल्कुल एक्यूरेट नहीं भी है तो उसका मैक्सिमम हाफ मार्क्स ही आपका डिडक्ट होगा, ठीक है। तो इसलिए इसकी ज़्यादा आपको टेंशन बिल्कुल नहीं रखनी है। तो आगे चलते हैं। 2019 का ही ये एक दूसरा पेपर है, ठीक है, क्योंकि उसमें डिफरेंट हमें मिले थे 5 सेट्स, तो उसी का ही एक दूसरा सेट है। So out of KCl and AgCl, which one shows the Schottky defect? ये हमने ऊपर भी अभी भी रीड किया है। तो कौन करेगा? KCl करेगा शॉटकी डिफेक्ट, बिकॉज इसमें आयंस का साइज क्या होगा, सिमिलर होगा, एक जैसा रहेगा, सिंपल है, ठीक है। इसी के साथ एक ऑप्शन में था कि why does ZnO zinc oxide appears yellow on heating. जब हम जिंक ऑक्साइड को हीट करते हैं तो इसमें से इलेक्ट्रॉन लॉस होते हैं और जिंक टू पॉजिटिव आयंस वहाँ पर जो है वो, वो यहाँ पर एक्स्ट्रा फॉर्म हो जाते हैं, ठीक है। सो देयरफॉर इट्स आंसर क्या बनेगा कि on heating so excess of the Zn2 positive ions move to the interstitial sites and the electrons to the, uh, to the neighboring interstitial sites, ठीक है। तो इसमें क्या आएगा, मेटल एक्सेस डिफेक्ट हो जाता है due to the presence of excess of zinc two positive cations. तो ये जो जिंक ऑक्साइड होता है इसको जब हम हीट करते हैं तो ये Zn two positive plus two electrons plus और हाफ जो है वो ऑक्सीजन रिलीज करता है। ये जो है जिंक टू पॉजिटिव आयंस, ये जो है ये यहाँ पर इंटरस्टिशियल साइट्स में एंटर हो जाते हैं और, और उसके साथ वाली इंटरस्टिशियल साइट में ये वाले इलेक्ट्रॉन्स आ जाते हैं। इसमें कौन सा इफेक्ट होता है, मेटल एक्सेस डिफेक्ट आ जाता है, ठीक है। इसलिए इसका रंग बनता है इन इलेक्ट्रॉन्स की प्रेजेंस के कारण, इसमें येलो रंग आ जाता है, ठीक है। तो सिंपल से आंसर है, ओके। तो आगे चलते हैं। सो नाउ, और इसी पेपर में आगे एक और प्रॉब्लम थी कि an element X with an atomic mass of 81 has the density this one, if the volume of the unit cell is this one. इस बार आपको वॉल्यूम दी गई है। Identify the type of the cubic unit cell, कि वो बीसीसी है या एफसीसी है या फिर सिंपल क्यूबिक है। मतलब हमें सोल्व करनी है जेड की वैल्यू। तो हमें क्या क्या अब इस बार दिया गया है, M atomic mass that is the 81 gram per mole में हम इसको लिख लेते हैं, और रो की वैल्यू दी गई है, ठीक है, ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब में, and volume of the unit cell. अब देखिए वॉल्यूम क्या होती है, ए क्यूब दिया गया है, ठीक है, डायरेक्टली, तो आपको क्यूब सोल्व करने की भी कोई जरूरत नहीं है, तो डायरेक्टली हमारे पास क्यूब की वैल्यू दी गई है। तो हमें सोल्व क्या करना है, we have to solve the value of Z और एन नोड या फिर एन ए की वैल्यू हमें दी गई है। सो सिंपल फॉर्मूला लगाते हैं, rho is equals to Z into M over A cube into N naught, ठीक है। तो यहाँ से हमें इसको सोल्व करना है, तो ये क्या बन जाएगा, Z is equals to rho, ये दोनों ऊपर चले जाएँगे, into A cube into N naught divided by M, ठीक है। तो इन सभी की वे यहाँ पर यूज करते हैं वैल्यूज को, तो यहाँ से आपको अब सिंपली सोल्विंग करनी है। अब देखिए कि इसमें सिर्फ एक स्टेप होता है डिफिकल्ट, जब आपको इसकी पूरी सोल्विंग कर कर आंसर लिखना होता है, यानी कि मल्टीप्लाई वगैरह सोल्विंग करनी होती है, वही एक स्टेप इसमें सिर्फ होता है डिफिकल्ट, तो वो आप लोगों को अच्छे से ध्यान से सोल्व आउट करना है, ठीक है। हम्म, ये था 2, ठीक है। तो इसका आंसर अब आप लोग सोल्व कर कर देखें, ये कुछ ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं है सोल्विंग, तो अप्रोक्सीमेटली 2 आंसर आ जाएगा इसका। ये दोनों तो यहीं से हो जाएंगी कैंसिल, बाकी 81 इसके साथ सोल्व हो सकता है और बाद में ये वाली टर्म इसके साथ सोल्व होकर जब आप इन दोनों को मल्टीप्लाई करवाएंगे सो अप्रोक्सीमेटली आपका आंसर 2 के आसपास होगा। तो z के टाइम हमें अप्रोक्सीमेशन जरूर लगानी है, क्योंकि इसके मोस्टली दो ही आंसर आते हैं, 2 या फिर 4, ठीक है। तो इसका मतलब ये कौन सा होगा, बीसीसी यूनिट सेल, ठीक है, क्योंकि उसके लिए वैल्यू होती है 2।
तो ऐसे आप इसको सोल्व कर सकते हैं। तो ये आप लोगों को न्यूमेरिकल आता है एग्जाम में फॉर द थ्री मार्क्स, तो काफी सिंपल सी प्रॉब्लम है, ठीक है। तो आगे चलते हैं। इसके बाद है statement that is what happens when AgCl is doped with the CdCl2। तो अब देखिए जब Ag पॉजिटिव वाले किसी क्रिस्टल में हम CD2 पॉजिटिव को ऐड कर देंगे तो क्या होगा कि जब एक CD2 पॉजिटिव ऐड होगा उसके लिए दो Ag पॉजिटिव बाहर जाएँगे, ठीक है। अब दो ये बाहर गए, दो वैकेंसीज क्रिएट हुई, दो वैकेंसीज में से एक पर तो ये खुद आ जाएगा और एक वहाँ पर वैकेंसी आ जाएगी। सो मतलब वहाँ पर क्या आ जाएँगी, कटायन वैकेंसीज, ठीक है। तो कटायन वैकेंसीज क्रिएट होंगी और इसमें हमने कुछ और सब्सटेंस ऐड किया है, इसको हम बोल देते हैं इम्प्योरिटी डिफेक्ट, ठीक है। तो आप लोग रीड आउट जरूर करें इम्प्योरिटी डिफेक्ट के बारे में। हमने नोट्स में स्ट्रोंशियम वाली एग्जांपल की हुई है, उसकी जगह पर आप ये भी एक्सप्लेन कर सकते हैं, ठीक है। अब इसके बाद है कि what type of defect is shown by the NaCl। तो NaCl कौन कौन से डिफेक्ट्स हैं जो वो शो करता है। तो NaCl अगर हम बात करें यहाँ पर स्टोक्योमेट्रिक डिफेक्ट्स के बारे में जो हमने अभी अभी रीड किए थे, तो उसमें ये कौन सा करेगा, that is the Schottky defect. तो ये हम ऑलरेडी रीड कर चुके हैं। अगर हम यहाँ पर बात करें नॉन स्टोक्योमेट्रिक डिफेक्ट्स के बारे में, ठीक है, जिसमें फॉर्मूला चेंज हो जाता है, तो वो ये शो करता है मेटल एक्सेस डिफेक्ट, ठीक है। मेटल एक्सेस डिफेक्ट इसमें बनता है due to the anionic vacancies. क्यों बनता है? ड्यू टू अनायनिक वैकेंसीज, ठीक है। इसलिए इसका भी जो रंग होता है वो हमें कभी-कभी येलो देखने को मिलता है, ठीक है, क्योंकि इसमें क्या आ जाता है, मेटल एक्सेस डिफेक्ट, ओके। तो ऐसे कुछ शॉर्ट आंसर्स आपको याद रखने हैं जो कि हमारे रीडिंग के टाइम जो है वो ऐसी प्रॉब्लम्स कुछ स्किप हो जाती हैं, ये आपको प्रीवियस ईयर में से ही अच्छे से याद होने वाले हैं, ठीक है। तो आगे चलते हैं। सो नाउ फिर से एक न्यूमेरिकल है, ठीक है। तो अगर आप लोगों की प्रैक्टिस हो गई है तो आप इसे जरूर सोल्व करें खुद, ठीक है। तो स्टेटमेंट आपकी स्क्रीन पर है, वीडियो को रोककर आप साथ में सोल्व करते जाएँ, ठीक है। तो इसमें क्या है कि an element crystallizes in the BCC lattice, ठीक है। तो बीसीसी दी गई है, मतलब कि जेड की वैल्यू क्या होगी, फोर, सॉरी टू, टू होगी वैल्यू, ठीक है। With cell edge of this one, तो ए की वैल्यू दी गई है three into ten raise to power minus eight centimetre. Density की वैल्यू भी दी गई है rho six point eight nine gram per centimetre cube. देखिए अब यहाँ पर यूनिट्स आपको यह जरूर लिखने हैं क्योंकि एग्जाम में बहुत सारे स्टूडेंट्स के यूनिट्स ना उतारने के साथ ही मार्क्स डिडक्ट हो जाते हैं। Calculate the molar mass of the element, हमें एम सोल्व करना है मोलर मास। तो फॉर्मूला आपको याद हो गया होगा, rho is equals to Z into M over A cube into N naught. तो एम सोल्व करना है तो क्या बनेगा, M is equals to rho into A cube into N naught divided by Z. तो सोल्व कर देते हैं हमको। रो की वैल्यू लगाएँ 6.89, ए का क्यूब करना होगा, इसका क्यूब करना है तो मैं इसका डायरेक्टली क्यूब लिख लेता हूं, Twenty seven into ten raise to power minus twenty four. N naught की वैल्यू लिख लें, ठीक है। तो वाई होगा टू, तो ये वाला टू इसके साथ सोल्व कर लेना, थ्री पॉइंट जीरो वन वन। बाकी की अब आप लोगों को मल्टीप्लिकेशन करनी है, तो मल्टीप्लिकेशन के वक्त आप लोग यहाँ से अप्रोक्सीमेशन यूज हो सकती है कि सिर्फ आप इसको ही यूज कर लें, इन दोनों को स्किप कर दें, इसकी इन दोनों के साथ आपको मल्टीप्लिकेशन करवा देनी है, ठीक है। तो इतनी का यहाँ पर अप्रोक्सीमेशन यूज की जा सकती है। तो अप्रोक्सीमेटली आंसर आपका आएगा 55.8 और 9 के आसपास, और या फिर आप इसको लिख सकते हैं 56 अप्रोक्सीमेट, ठीक है। तो ये आपका आंसर आएगा ग्राम पर मोल में, यूनिट्स जरूर लिखने हैं, ठीक है। तो इन न्यूमेरिकल्स में सिर्फ डिफिकल्ट पार्ट है आपकी मल्टीप्लिकेशन या फिर डिवाइड वाला काम, ठीक है, बाकी सब कुछ इजी है। तो वो आप लोगों को प्रैक्टिस करनी है, वही आपका मेन काम है, ठीक है। तो आगे चलते हैं। Name the defect in the following crystal. इसमें कौन सा डिफेक्ट है, ध्यान से देखिए। अगर आप लोगों को आंसर के बारे में जानकारी है तो नीचे बताएँ कमेंट्स में कि इसमें कौन सा डिफेक्ट है। अब देखिए यहाँ पर एक्स पॉजिटिव है, वाई नेगेटिव है, मतलब कि कटायन है और अनायन है। अब यहाँ पर आना था एक्स पॉजिटिव, मतलब यहाँ पर है कटायन वैकेंसी और यहाँ पर है anion vacancy. Same number of cations and anions are missing from their normal lattice sites, this is known as the Schottky defect. तो और इसमें डिक्रीज हो जाती है सॉलिड की डेंसिटी, क्योंकि same number of cations and anions are missing from their normal sites, so this is the Schottky defect, ठीक है। ये एक स्टोकियोमेट्रिक डिफेक्ट है, ओके। चलें आगे। So next is, so now इसके बाद है a cube solid is made up of two elements A and B. Element A forms the CCP, ठीक है। ए का अरेंजमेंट कौन सा है, सीसीपी यानी कि एफसीसी। तो मतलब ए हमारे पास होंगे फोर, क्योंकि उसमें कितने एटम्स होते हैं, फोर, ठीक है। While atoms of element B occupy one third of the tetrahedral voids, ठीक है। अब देखिए जितने भी एटम्स होते हैं किसी भी यूनिट सेल में, उससे टू टाइम्स क्या होंगे, टेट्राहेड्रल वॉइड्स। सो हमारे पास एट होंगे टेट्राहेड्रल वॉइड्स, बट उसमें से ऑक्यूपाई कितने हुए हैं, one by third. So eight into one by three. What is the formula of the solid? So A भी निकल आया है और ये बी भी निकल आया है एट बाई थ्री। अब इन दोनों का हमें रेशियो निकाल देना है, ठीक है। So four ratio eight by three है, तो इसको हम क्या लिखेंगे, पहले तो ये दोनों फोर पर कैंसिल हो गए, टू बाई थ्री, और ये वाला जो है थ्री इसके साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा, सो ये हमारा बन जाएगा ए वन, बी आया था टू बाई थ्री, तो इसको स-, इसके साथ मल्टीप्लाई करवा कर ये, ये थ्री के साथ, so A three B two, ठीक है। तो ये आपका फॉर्मूला बन जाएगा, ठीक है। तो ऐसे आप लोग formula of the compound solve कर सकते हैं। अगर यहाँ पर ऑक्टाहेड्रल वॉइड्स होते तो हम फोर ही रखते, क्योंकि जितने एटम्स होते हैं उतने ही ऑक्टाहेड्रल वॉइड्स होते हैं, okay.
नेक्स्ट प्रॉब्लम करते हैं, आप लोग स्टेटमेंट तो ऑलरेडी ही देख चुके होंगे। So this is very very important problem and also from the NCERT. Analysis shows that nickel oxide has the formula of this one. ठीक है, निकल का एक, एक ऑक्साइड है जिसका के फॉर्मूला है, ये एक नॉन स्टोक्योमेट्रिक है कंपाउंड। ठीक है, what fractions of the nickel exist as Ni2 positive and Ni है 3 positive. So assume कि Ni2 positive है इसमें X, फिर Ni3 positive कितना होगा। अब देखिए टोटल अमाउंट है 0.98, तो ये कितना बचेगा 0.98 माइनस एक्स, क्योंकि x तो ये हो गया। अब इसमें हमें यूज क्या करना है कि ओवरऑल जो चार्ज रहता है वो जीरो होता है, तो हम क्या करेंगे, ये है x अमाउंट, इसका चार्ज है 2 positive, so x into 2 positive plus 0.98 minus x into a है 3 पॉजिटिव एंड प्लस ऑक्सीजन कितने हैं 1 इंटू इसका चार्ज कितना होता है minus two is equals to zero. इसको हमें सोल्व आउट करना है, तो इससे हमारा जो है वो यहाँ पर एंड रिजल्ट मिल जाएगा। सो इसको सोल्व करते हैं, this becomes the two x, इसको करवाएँ मल्टीप्लाई विद ए है 3, so this becomes the 2.94, three x minus two is equal to zero, ये दोनों सोल्व हुए, minus x plus zero point nine four is equal to zero, so x becomes the 0.94। हमें सोल्व करनी है इन दोनों की फ्रैक्शन, ठीक है, फ्रैक्शन भी आपसे पूछ सकते हैं, तो आपसे यहाँ पर एक परसेंटेज भी पूछ सकते हैं, ठीक है। तो अगर आपको करनी है फ्रैक्शन तो आपको सिर्फ करना है रेशो। अब एन आई टू पॉजिटिव का अमाउंट था एक्स, मतलब 0.94, और यहाँ पर जो हमारे पास ओवरऑल अमाउंट कितना था 0.98, इन दोनों की डिवाइड कर दें, रेशो निकाल लें, तो ये बन जाएगा अप्रोक्सीमेटली 0.96, ठीक है। अगर आपको यहाँ पर पूछी जाएगी इसी प्रॉब्लम में परसेंटेज, तो आपको इसको 100 के साथ मल्टीप्लाई कर करके आंसर लिख देना है 96%। तो एन आई थ्री पॉजिटिव की कितनी होगी, अगर 0.96 इसकी है तो रिमेनिंग क्या रह जाएगी 0.04, ठीक है, तो वो रह जाएगी एन आई थ्री पॉजिटिव की, ठीक है। तो ऐसे आपको ये प्रॉब्लम सोल्व करनी है, this is very very important. इसमें भी आपको कोई भी और जो है वो सेम टू सेम ऐसी प्रॉब्लम बनाकर दी जा सकती है, ठीक है। सो नाउ इसके बाद है कि zinc oxide crystal on heating acquires the formula of Z N one plus X and oxygen, मतलब कि उसमें जो है वो जिंक का अमाउंट इंक्रीज क्यों हो जाता है ऑन हीटिंग। तो हमने अभी भी रीड किया था कि जब हम जिंक ऑक्साइड को हीट करते हैं तो वो येलो हो जाता है क्योंकि उसमें extra zinc two positive ions आ जाते हैं। वही हमें यहाँ पर आंसर लिखना है, सेम आंसर है बट इसकी स्टेटमेंट ही सिर्फ यहाँ पर चेंज होकर आई है। So upon heating zinc oxide it loses oxygen and there is excess of the zinc two positive ions in the crystal. तो वही वाली सेम रिएक्शन आपको यहाँ पर एक्सप्लेन कर देनी है, ओके, सेम आंसर है। इससे अगली प्रॉब्लम करते हैं।
Niobium crystallizes in the body centred cubic structure. BCC है, मतलब Z की वैल्यू बन गई 2। If the atomic radius R is equals to 143.1 picometer, ठीक है, calculate the density if atomic mass is 93 gram per mole. तो अब देखिए रेडियस है, रेडियस से हमें पहले निकालनी होगी यहाँ पर एज लेंथ। तो क्या फॉर्मूला होता है, r is equals to root three by four into A four B C C. So now ये होता है आर एंड ए में relation for the BCC cell. तो हमें यहाँ से ए को सोल्व करना है। So A becomes four over root three into R. तो आर की वैल्यू लगाएँ four by root three, R की वैल्यू है वन फोर्टी थ्री पॉइंट वन। ठीक है, अभी इसका आंसर हम निकालेंगे पिकोमीटर में, बाद में इसको चेंज कर लेंगे। अब फोर को इसके साथ करते हैं multiply, so this becomes the five seven two point four. ठीक है, तो डिवाइड में रूट थ्री की वैल्यू लगाते हैं वन पॉइंट सेवन थ्री टू। अब इसको आप लोगों ने अप्रोक्सीमेशन के साथ डिवाइड करना है। इसकी पहले मैं जीरोस हटा देता हूँ। ठीक है, so this becomes the five seven two four by one seven three two. यहाँ से आनी थी एक जीरो, यहाँ से जानी थी टोटल थ्री ऊपर, एक आएगी नीचे, तो टोटल हंड्रेड बचेगा। इसको अप्रोक्सीमेटली सोल्व करेंगे तो ये बन जाएगा three point three into hundred. तो ये आंसर था आप लोगों का यहाँ पर ये पिकोमीटर में, तो हमने इसको चेंज कर लिया इनटू द सेंटीमीटर। तो ये आपका बन गया three point three into ten raise to power minus eight centimetre. तो यहाँ पर आपको ओनली वन डेसिमल प्लेस तक ही आंसर को रख लेना है, तो आपकी सोल्विंग इसके साथ ईजी बन जाएगी। ठीक है, तो अब हमारे पास ए की वैल्यू आ चुकी है, हमें सिंपली निकालनी है डेंसिटी। तो फिर तो सिंपल सा फॉर्मूला है, सीधा सा, Z into M over A cube over into N naught. अब इसकी मल्टीप्लाइकेशन डिवाइड आप लोगों ने खुद सोल्व करनी है, तो इसमें सभी की सभी वैल्यूज लगाएँ। ठीक है, तो z की वैल्यू लगाएँ, m की वैल्यू लगाएँ, तो आपका अप्रोक्सीमेट आंसर जो है वो आएगा एट पॉइंट फाइव नाइन के आसपास। ठीक है, तो मैंने आपको इससे पहले भी बताया था कि आंसर आपका इसमें हमेशा ही अप्रोक्सीमेट आएगा, क्योंकि विदाउट कैलकुलेटर बिल्कुल हमें जो यहाँ पर एक्यूरेटली सोल्विंग होना बहुत ही मुश्किल काम है। और एग्जाम में तो हमारे पास इतना एक्स्ट्रा टाइम भी बिल्कुल नहीं होता, और इस साल से आपको लॉग टेबल्स भी एग्जाम में बिल्कुल नहीं अलाउड है according to the sample paper. ठीक है, सैंपल पेपर के ऊपर तो यही मेंशन है कि लॉग टेबल्स भी आप लोग नहीं यूज कर सकते। तो पूरी डिवाइड मल्टीप्लाई आप लोगों को खुद करनी होगी, तो जितनी अप्रोक्सीमेशन हो सके आप उतनी यूज करें ताकि आप लोगों का एग्जाम में टाइम सेव हो सके। ठीक है, क्योंकि जो एक्यूरेट आंसर है उसका आपको सिर्फ हाफ मार्क्स के अंडर होता है, तो आपको यहाँ पर पूरी वैल्यूज जब आप लोग यूज कर लेते हैं उसके बाद सिर्फ हाफ मार्क्स आगे और मिलने वाला है इस आंसर को निकालने का। ठीक है, तो उसके लिए आपको अपना ज़्यादा टाइम बिल्कुल नहीं वेस्ट करना। ठीक है, ओके, सो आगे चलते हैं।
सो नाउ इसके बाद है कि analysis shows that F E O, ठीक है, ये ferrous oxide has a non stoichiometric composition with the formula F zero point nine five and oxygen. Give reason, ऐसा क्यों होता है, नॉन स्टोकियोमेट्रिक इसमें क्यों होता है? क्योंकि इसमें हमें क्या देखने को मिलता है, मेटल डेफिशिएंसी डिफेक्ट, क्योंकि इसमें F E two positive ions जो है उनका अमाउंट ऑक्साइड जो आयंस है उनसे लो रहता है। तो इसमें क्या होता है, मेटल डेफिशिएंसी डिफेक्ट, क्योंकि यहाँ पर फिर F E two positive and F E three positive ions का मिक्सचर बन जाता है, ठीक है। जो भी यहाँ पर कटायन वैकेंसीज आएंगी उन कटायन वैकेंसीज के लिए जो एक्स्ट्रा चार्ज है वो F E two positive ions F E three positive ions में चेंज होकर बना देते हैं, ठीक है। So therefore some F E two positive ions are replaced by F E three positive ions, ठीक है।
सो नाउ ये था इसका आंसर कि इसमें क्या होता है मेटल डेफिशिएंसी डिफेक्ट। तो आप इनमें से कोई भी एक आंसर एक्सप्लेन कर दें, क्योंकि, क्योंकि ये आपका सिर्फ होगा वन मार्क्स के लिए, ठीक है। तो ये आप लोगों को आंसर देना है। इसके बाद है फिर से हमारे पास न्यूमेरिकल प्रॉब्लम है, तो मोस्टली इसमें से numerical and one short answer कोई भी आपको पूछा जाता है। An element X with atomic mass 40 having FCC structure has the unit cell edge of the 400 picometer. Calculate the density of X and the number of unit cells in the 4 gram of the X, ठीक है। अब देखिए कि एटॉमिक मास भी दिया हुआ है 40 ग्राम पर मोल, ठीक है। एफसीसी स्ट्रक्चर है तो Z की वैल्यू 4 है, A की वैल्यू भी दी गई है 400 पिकोमीटर, यानी कि 400 into ten raise to power minus ten centimetre, ठीक है। और एन ए की वैल्यू दी गई है। हमसे दो चीज़ें पूछी गई हैं, एक तो हमें सोल्व करनी है density of the unit cell, एक हमें सोल्व करने हैं number of unit cells in the 4 gram of X. अब इसके लिए हमें क्या सोल्व करना होगा? सो, सबसे पहले हम सोल्व करते हैं मास ऑफ यूनिट सेल, ठीक है। यूनिट सेल का मास का फॉर्मूला क्या होगा, ठीक है, Z कितने उसके अंदर एटम्स हैं into mass of one atom, ठीक है, ओके। अब एक एटम का मास क्या होगा, that is M over N naught, यानी कि जो इसके फॉर्मूले में ये वाली टर्म होती है Z into Z into M over N naught, वो क्या होता है असल में mass of a unit cell. उसको हम अलग से सोल्व करते हैं क्योंकि हमें ये भी निकालना है इसलिए, ठीक है। सो इसकी वैल्यू बन गई 4, एम की वैल्यू है 40, एन नोट की वैल्यू है six point zero two two into ten raise to power twenty three. तो इसको अभी मैं ऐसे ही रखता हूँ, ठीक है। अब देखिए इसको भी सोल्व करना है और इसको भी सोल्व करना है, दोनों में हमारी सेम वैल्यू ही यूज़ होने वाली है। तो चाहे आप इसकी सोल्विंग यहाँ पर सोल्व कर कर रख लें, चाहे आप इसको यहाँ पर डिफरेंट सोल्व कर लें, वो डिपेंड करता है हमारी सोल्विंग के वे। नाउ पहले इसको सोल्व कर लेते हैं। Density Z into M A naught A cube into N naught. तो फिर से ये सभी वैल्यूज लगाएं, ए का क्यूब करेंगे तो ये बन जाएगा फोर का cube, that is the sixty four into ten raise to power बन जाएगी minus twenty four, six point zero two two into ten raise to power twenty three, ठीक है। तो इसकी सोल्विंग अब आप लोगों को जो है वो यहाँ पर करनी, ये होगा फोर पर कैंसिल सिक्सटीन, ये भी फोर पर कैंसिल, फोर बच जाएगा। तो ऊपर इन दोनों की पावर्स को ऐड करेंगे तो एक ज़ीरो पर चली जाएगी और डिवाइड में आएगा four into ten raise to power six two two. ये बाकी सभी सोल्विंग होगी, इसकी आप लोगों को अब करनी है डिवाइड, तो अप्रोक्सीमेटली आंसर आपका आ जाएगा four point one five gram पर सेंटीमीटर क्यूब, ठीक है, सिंपल है। अब रह गया कि फोर ग्राम में कितने यूनिट सेल्स हैं, ठीक है। So now number of unit cells, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूमेरिकल है, इन फोर ग्राम। फोर ग्राम जितना मास है divided by mass of unit cell, ठीक है। तो मास ऑफ यूनिट सेल की वैल्यू ये है, हमने ऑलरेडी सोल्व कर रखी है। सो फोर डिवाइड में आएगा फोर इंटू फोर्टी, ये दोनों टर्म्स, ये दोनों, ये वाला टर्म ऊपर चला जाएगा, ठीक है। अब इसको सोल्व कर दें, six point zero two two by हमें करना है फोर्टी, तो इसको आप लोगों ने अब सोल्व आउट करना है। तो आपका जो है वो यहाँ पर आंसर जो है वो कुछ अप्रोक्सीमेटली बनेगा one point five into ten raise to power twenty two unit cells, ठीक है। तो फोर ग्राम में इतने यूनिट सेल्स आ जाएंगे, ठीक है। तो सिंपल है, ओके। सो ये वाला एक आपके लिए था न्यू प्रॉब्लम जो कि 2018 के एग्ज़ाम में भी आई है, और भी बहुत सारे एग्ज़ाम्स में ये वाली प्रॉब्लम्स रिपीट हुई हैं। जो भी प्रॉब्लम्स रिपीट हुई हैं वो मैंने यहाँ पर स्किप की हैं। तो आगे चलते हैं, ये वाली प्रॉब्लम आपको फिर से सेम देखने को मिलती है 2017 के एग्ज़ाम में। ये आप लोगों ने अब खुद करनी है कि calculate the number of unit cells in 8.1 gram of aluminium. तो हम ऊपर रखेंगे 8.1, डिवाइड में क्या रखेंगे mass of the unit cell. तो ये भी एफसीसी है, यूनिट सेल का मास क्या बनेगा Z into M over आ जाएगा एन नोड, ठीक है। तो एन नोड ऊपर चला जाएगा, सो 8.1 by four into twenty seven into N naught की वैल्यू यूज़ कर लेना। तो इसका आंसर आप लोगों ने अब खुद सोल्व करना है। तो बिल्कुल सेम टू सेम इसके साथ की प्रॉब्लम है। इसका आंसर आपका अप्रोक्सीमेटली आएगा four point five one into ten raise to power twenty two, ठीक है। तो प्लीज़ इनकी सोल्विंग ज़रूर करें क्योंकि वही एग्जाम में आपके लिए प्रॉब्लम बनती है, तो प्लीज़ इसको ज़रूर सोल्व कर कर देखें, ठीक है। आंसर मैंने आपको बताया है, फॉर्मूला मैंने आपको बताया है, डिवाइड मल्टीप्लिकेशन तो अब आप लोगों को खुद ही करनी है, उसको ज़रूर साथ में सोल्व करते रहें, ठीक है।
इसके बाद है problem, based on the nature of intermolecular forces classify the following solids. तो सबसे पहला है सिलिकॉन कार्बाइड। सिलिकॉन कार्बाइड क्या होता है? That is the covalent solid है, या हम इसे बोल सकते हैं नेटवर्क सॉलिड, ठीक है। और जो आर्गन होती है ये तो हमारी एक नोबल गैस है, तो ये कौन सा बनेगा? मोलिकुलर सॉलिड, ठीक है। तो ऐसी भी आपको एग्जांपल्स जो याद रखनी है क्रिस्टलाइन सॉलिड्स की, जब हम करते हैं क्लासिफिकेशन उसमें बहुत सारी एग्जांपल्स दी जाती हैं, वो आपको सभी याद रखनी है। इसके बाद जो हमारा लेटेस्ट सैम्पल पेपर है उसकी प्रॉब्लम्स को सोल्व आउट करते हैं। तो जो हमारा इस साल का आया है सैम्पल पेपर, उसमें सबसे पहली प्रॉब्लम है कि इस क्रिस्टल में इनमें से किस ऑप्शन में शो हो रहा है फ्रैंकल डिफेक्ट। अब देखिए कि फ्रैंकल डिफेक्ट में क्या होता है कि पॉजिटिव कटायन जो है वो इंटरस्टिशियल साइट में एंटर होगा। तो इनमें से सिर्फ यहाँ पर है ए पॉजिटिव, तो मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पर ए है पॉजिटिव कटायन, बी है नेगेटिव अनायन। तो ए पॉजिटिव यहाँ पर इंटरस्टिशियल साइट में एंटर हुआ हुआ है, अपनी नॉर्मल साइड को छोड़कर यहाँ पर एंटर हो गया है, तो इसलिए इसी में ही शो हो रहा है Frenkel defect. So this is the answer, ठीक है। और ये वाला है, यहाँ पर बी नेगेटिव गायब है, यहाँ से ए पॉजिटिव गायब है, this is the Schottky defect, ठीक है, ओके। दूसरा सोल्व करते हैं, ये तो एक मार्क्स का एमसीक्यू था। Atoms of the P form CCP lattice, तो फिर से आ गया, हमें बनाना है फॉर्मूला ऑफ द कंपाउंड। तो कौन सा अरेंजमेंट है? सीसीपी, तो पी कितने होंगे? 4। Q occupy the 1/3 of the tetrahedral voids, तो कितने होंगे टेट्राहेड्रल वॉइड्स? 8, 4 के लिए, उसमें से कितने ऑक्यूपाई हैं? 1/3। And all the octahedral voids also, so मतलब प्लस ऑक्टाहेड्रल तो इतने ही होंगे सेम टू सेम 4। इसको सोल्व कर लेते हैं, एलसीएम लिया 8 प्लस ट्वेल्व बाई थ्री, ट्वेंटी बाई थ्री, ठीक है। सो पी बन गया 4, क्यू बन गया आपका ट्वेंटी ओवर थ्री, रेशो लेंगे ये बच जाएगा 1, क्यू बच जाएगा फाइव बाई थ्री, ये इधर जाकर मल्टीप्लाई हो गया, सो पी थ्री क्यू फाइव आपका आंसर बन जाएगा, ठीक है। सो काफ़ी सिंपल सा काम है, कैसे आपको सोल्व करना है formula of the compound, okay. So इसमें एक और है न्यूमेरिकल, तो इसमें से टोटल आपको एग्जाम में पेपर में आपको जो है वो 6 नंबर का पेपर है इस साल के अकॉर्डिंग सॉलिड स्टेट में से आपको 6 मार्क्स का पेपर मिल सकता है। तो काफ़ी स्कोरिंग एंड इजी चैप्टर है आपका, सबसे पहला चैप्टर ही, ठीक है। A metal crystallizes into two cubic systems FCC and BCC, ठीक है, एक है एफसीसी एक है बीसीसी, ओके, और उन दोनों की यूनिट सेल लेंथ हमें दी गई है, ए की वैल्यू 3.5 एंगस्ट्रॉम और यहाँ पर है ए की वैल्यू 3.0 angstrom. Calculate the ratio of the densities, ठीक है, इसके लिए z की वैल्यू 4, इसके लिए z की वैल्यू 2। यहाँ पर लगाएं formula of the density, rho लिख देते हैं हम इसे 1, z into m over a cube into N naught, ठीक है। यहाँ पर भी लगाएं Z into M over A cube into N naught. अब दोनों का आपको कर देना है रेशो, ठीक है। रेशो कर देंगे तो ये वाली टर्म ऊपर आएगी। अब देखिए जो दोनों में सेम पार्ट है M over N naught, M over N naught, तो हो जाएगा सोल आउट, तो यहाँ पर ये वाली टर्म्स बचेंगी ओनली। तो इसको अगर आप लोग सोल्व करेंगे तो अप्रोक्सीमेटली ये आपका आ जाएगा 1.25 रेशो 1, ठीक है। तो ये आपका रेशो बन जाएगा, ठीक है। तो ऐसे आपको इन प्रॉब्लम्स को सोल्व करना है। तो इसकी बाकी की प्रॉब्लम्स इसी के ही दूसरे पार्ट में होंगी, वो आप लोगों को नेक्स्ट डे पर मिल जाएगा। तो प्लीज़ आज के लिए इतनी प्रॉब्लम्स को सोल्व आउट करें सॉलिड स्टेट में से। तो इसके साथ आपके सभी कॉन्सेप्ट्स रिवाइज हो रहे हैं और अपने सभी फ्रेंड्स को बताएं हमारी इन सभी वीडियो सीरीज़ के बारे में, और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लोगों को बाकी के सभी इंपॉर्टेंट वीडियोस भी मिल जाएंगी। Thanks for watching this video.